हेलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम इंडियन रिसर्स सेंटर भारत के प्रमुख शोच संस्थान के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स बहुत यह अच्छी ट्रिक लेकर आया हूँ एक एक करके अपन समझते हैं पहली ट्रिके चावल का रिसर्स सेंटर कहां पर हैं दोस्तो इसका रिसर्स सेंटर पता करने के लिए हमने चावल का यूज करा और एक लड़के को हमने चावल खिलाया इसने खाते ही चावल इसके मुझ से कट कट की आवा जाने लगी तो दोस्तो चावल का जो research center है बिल्कुल कटक में है कट-कट से कटक में है तो यह आसानी से आपको याद रहे सकता है चलिए next research center की बात करते हैं काँच का research center कहां पर है तो दोस्तो हमने सबसे पहले क्या करा एक काँच लिया उसके उपर कोल रखा मतलब कोईला कोल रखा और उसे काटा तो हमने क्या करा कोल को काटा तो कोल को हमने दोस्तो काटा तो आप बिल्कुल सही समझ रहे हो कोल काटा तो दोस्तो काँच का research center कॉल काटा में है बिल्कुल सही चलिए next research center की बात करते हैं दोस्तो आलू का research center कहां पर हैं ? तो friends हमने क्या करा आपको जिसाद दिख रहा है चित्र में ये आलू है इसका टेस्ट करना था रिसर्च करना थी तो दोस्तों ये आलू है कि नहीं हमने टेस्ट करने के लिए इसकी साथ शिमला मिर्च के साथ सबजी बनाई और खाई तो बिल्कुल आलू का टेस्ट आया मतलब हमने शिम्बला मिच का यूज़ करा मतलब दोस्तो शिम्बला बिल्कुल सही आलू का रिसर्स सेंटर शिम्बला में है शिम्बला दोस्तो ओके फ्रेंड्स तो चलिए फ्रेंड्स अगली ट्रिक को समझते हैं चीनी का रिसर्स सेंटर कहां पर हैं बहुत ही अच्छी ट्रिक है दोस्तो आपको यहां चित्र में एक बोरा नजर आ रहा होगा जिसके अंदर चीनी भरी हुई है यह चीनी है के नहीं यह टेस्ट करना था तो दोस्तो हमने क्या करा कि इस लड़के के कान में इस साइट से चीनी डाला और उस साइट से देखा कि चीनी निकल रही कि निकल रही पर दोस्तो चीनी उस साइट से निकल गई मतलब हमने चीनी का प्रेसिक्शन करने के लिए कान का यूज करा तो बिल्कुल दोस्तो चीनी का रिसर्च सेंटर कानपूर में है अपने कान का यूज करा तो कानपूर में है ओके फ्रेंड्स चलिए अगली बात करते हैं मस्तिश्क का रिसर्च सेंटर कहां पर है तो मस्तिश्क का रिसर्च सेंटर पता करने के लिए दोस्तों हमने क्या करा एक लड़के के मस्तिक्ष पे गूड का पूरा के पूरा डला खीज के मारा तो उसका मस्तिक्ष बिल्कुल सही रहा उसको कुछ भी नहीं हुआ तो मस्तिष का रिसे सेंटर गूड का उने मारा इसलिए गूड से गुडगाउं आपको बिल्कुल आसान ताके धन की बरबादी कर रहे हैं तो धन बरबाद कर रहे हैं तो धन बाद धन बरबाद बिल्कुल सही दोस्तों तो फ्यूल कर इसा सेंटर कहां पर हैं दोस्तों धन बाद में हैं तो यह आपको बिल्कुल आसने से याद रहेगा दोस्तों अगर आपको यह ट्रीक अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिए थेंक्यों दोस्तों